किसी भी सॉर्टिंग असिस्टेंट के दिन की शुरुआत सबसे पहले attendence रजिस्टर के दस्तखत करने से आपकी शुरुआत होती है। तो सबसे पहले आप ऑफिस में जाएंगे और attendence रजिस्टर पर आप साइन करेंगे। साथ ही एसएमओ द्वारा एक प्रतिदिन एक रोल आपको दिया जाता है जिसपे आपको attendence शीट बनाकर आपको इसे एचआरओ भेजना पड़ता है। तो ये आपके सामने में वही attendance, अभी जो आप सामने में देख रहे हैं ये है वर्क पेपर, जिसपे सारे सॉर्टिंग असिस्टेंट मेल एजेंट्स के वर्क कहाँ करनी है उसके बारे में
के बारे में इस पर लिखा जाता है। उसकी उसी अनुसार आपको attendance उस ऑफिस में बनती है। उसके बाद वर्क की शुरुआत होती है। सबसे पहले ऑफिस में जो बैग आए हुए रहते हैं उसको रिसीव करने से लिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक सॉर्टिंग असिस्टेंट बैग रिसीव कर रहा है और उसकी मदद में एक MTS जो बैग को रिसीव करवा रहा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बैग ओपन किया भी जा रहा है और ये बैग ओपन करके एक बक्से में रखा जाता है, जहाँ पे सॉर्टिंग असिस्टेंट इसको स्कैन करके उस बक्से को दूसरी ओर रख दिया जाता है, जिसे हम सॉर्टिंग के लिए भेजते हैं। तो सारा प्रोसेस आपके सामने यहाँ देख सकते हैं। आप एक सॉर्टिंग असिस्टेंट बैग को में निकले हुए आर्टिकल को रिसीव कर रहा है और रिसीव करके ये दूसरे बैग दूसरे टोकरी में रख रहा है, जो फिनिश करने के बाद ये सॉर्टिंग के पास सॉर्टिंग करने के लिए चला जाएगा। वो बैग उठकर सबसे पहले यहाँ पे देख रहे हैं आप जो सॉर्टिंग असिस्टेंट देख रहे हैं, सॉर्टिंग असिस्टेंट यहाँ पे सॉर्टिंग की जा रही है। यहाँ आप जो आप बड़े-बड़े बक्से देख रहे हैं उसमें आप डिस्ट्रिक्ट वाइज सॉर्टिंग की जाती है। फिर यहाँ डिस्ट्रिक्ट वाइज होने के बाद इसे आप चैनल वाइज की ऑफिस वाइज सॉर्टिंग करनी होती है। तो यहाँ पे आप सॉर्टिंग आप अच्छे से देख सकते हैं। और यहाँ आप देख लीजिए, यहाँ पे आपको ऑफिस वाइज सॉर्टिंग की जाती है। तो आपके सामने में दिख रहा है सॉर्टिंग हो रही है। सामान्यतः किसी भी RMS post office में पूरे भारतवर्ष के लिए बैग बनाया जाता है, बट किसी भी डिवीज़न के अंतर्गत जो भी डिवीज़न के अंतर्गत कार्यरत post office हैं उसका अलग से बैग बनाई जाती है। जैसे मैं मुजफ्फरपुर में काम करता हूं तो वहां पे समस्तीपुर, दरभंगा, मधुबनी के लिए ऑफिस वाइज चिट्ठी सॉर्टिंग होती है और उसके लिए स्पेशल बैग बनते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बैग इसको चिट्ठी सॉर्टिंग होने के बाद इसको क्लोज किया जा रहा है। जिस तरह बैग बोरिया में बंद होके आता है उसी तरह इसको सॉर्टिंग कर करके इसको इस थैले में बंद करके इसको आगे फॉरवर्ड किया जा रहा है। तो यहाँ पे बैग क्लोज करने की प्रोसेस चल रही है।
आप देख सकते हैं इस मॉनिटर भी आपके सामने है। यहाँ पे प्रिंट निकल गया है और इस प्रिंट को एक कॉपी अपने पास रख के ऑफिस कॉपी और एक उस थैला में रख के देखिए बैग किस तरह बांधा जाता है वो भी आप देख लीजिए। और ये MTS के द्वारा देख देखिए बैग लेबल बांधा जाता है और सॉर्टिंग के बाद ये बैग बंधा कर कोई ट्रेन में इसको डिस्पैच कर दिया जाता है। तो यहाँ पे MTS बैग बांध रहे हैं, आप देखिए इसको। बैग बंद करके उसको एक अलग तरह रख दिया जा, जा रहा है जहाँ से उसको डिस्पैच किया जाता है बारी बारी। और वहाँ बैग बांधने के बाद ये इवनिंग के टाइम जब काम ख़त्म होने लगते हैं तब इसको फिर बैग को स्कैन करके डिस्पैच किया जाता है, लिस्ट बनाकर ट्रेन में भेजने की प्रक्रिया चालू की जाती है। तो यहाँ पे ट्रेन में भेजने के लिए एक लिस्ट बनाया जाता है, डिस्पैच लिस्ट, वो डिस्पैच लिस्ट बन रहा है। और।